नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। हरियाणा के विधानसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी के अंदर टिकट वितरण पर बड़ा घमासान मचता हुआ नजर आ रहा है। बीजेपी के गढ़ कहे जाने वाले अहिरवाल बेल्ट में इसका असर सबसे ज्यादा देखने को मिल रहा है। यहाँ के कद्दावर नेता और केंद्रीय राज्य मंत्री राव इंद्रजीत सिंह ने टिकट वितरण को लेकर भारतीय जनता पार्टी पर बड़ा दबाव बना दिया है। खुद को पूरी तरह अहिरवाल बेल्ट में एक्टिव कर दिया है। राव इंद्रजीत सिंह की अहिरवाल की 11 सीटों पर खुद की पकड़ है, जिसके बलबूते राव 7 सीटों पर खुद के समर्थकों का हक जता रहे हैं। इसमें रेवाड़ी, कोसली, बावल, नारनौल, अटेली, पटौदी और गुरुग्राम सीट शामिल है। केंद्रीय नेतृत्व 5 सीटें कोसली, अटेली, रेवाड़ी, पटौदी और बावल पर उनकी रजामंदी से कैंडिडेट उतारने के लिए तैयार है, लेकिन राव अपने उन राजनीतिक धुर विरोधियों को निपटाने के लिए कुछ और भी शर्तें रख रहे हैं। बीजेपी शीर्ष नेतृत्व जिन्हें मजबूत कैंडिडेट मानकर चुनावी मैदान में उतारने के लिए तैयार है, वे अहिरवाल की 3 सीटें हैं। इन सीटों पर राव इंद्रजीत सिंह चाहते हैं कि उनकी पसंद और संगठन दोनों को तवज्जो मिले। राव इंद्रजीत सिंह की नाराजगी की पहली वजह उनकी बेटी आरती राव की टिकट को लेकर मानी जा रही है, लेकिन चर्चाएं हैं कि आरती राव को टिकट मिल सकता है, लेकिन अभी तक मोहर नहीं लग पाई है। इस बीच में कई सीटों पर राव ने जीत की गारंटी दी है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने अभी तक सहमति नहीं जताई है। अहिरवाल बेल्ट की 2 सीटें उनकी साख का सवाल बन गई हैं। इसमें पटौदी और दूसरी बावल सीट है। ये दोनों सीटें अनुसूचित जाति के लिए रिजर्व हैं और इन पर रामपुरा हाउस यानी राव इंद्रजीत सिंह के परिवार का दबदबा रहा है। अब भारतीय जनता पार्टी के समक्ष राव इंद्रजीत ने बड़ी मांग तो रख दी है। अब देखना होगा भारतीय जनता पार्टी सहमत नजर आती है या फिर नहीं।